नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं Next9news। Next9news में दर्शकों आज बातचीत करेंगे वो है राजस्थान की। राजस्थान rahul Gandhi कल गए भी थे और राजस्थान के चुनावी बिगुल फूक चुका है। राजस्थान में कौन जीतेगा कौन हारेगा, इस बात की चर्चाएं भी होनी शुरू हो गई हैं और इस बात की चर्चा होनी भी चाहिए। दर्शकों आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरीके से जो है दरअसल ये तमाम चीज़ें होती नज़र आ रही हैं और किस तरीके से कल sachin pilot, अशोक गहलोत, तमाम लोगों ने modi sarkar के खिलाफ हल्ला बोला। इसको सुनकर हम सबको समझने की ज़रूरत है कि राजस्थान में आंधी किसकी आने वाली है, जरा गौर से देखिए।
आज इस आदिवासी दिवस के दिन इतनी बड़ी तादाद में आप सब यहाँ मौजूद हैं और मुझे खुशी है कि आज rahul Gandhi जी हमारे बीच आदिवासी दिवस को मनाने के लिए, आप लोगों को दोबारा विश्वास दिलाने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं। और मुझे खुशी इस बात की भी है कि साजिशपूर्ण तरीके से जिस तरह rahul Gandhi जी के ऊपर कुछ लोगों ने इनकी सदस्यता को रद्द करने का काम किया था, के सवाल पूछे हों चाहे अर्थव्यवस्था के सवाल पूछे हों, जिस मंशा से उन्होंने राहुल जी को टेलीविजन पे ना दिखाने का काम किया है, पौने घंटे के भाषण में 10-12 मिनट तो उनको दिखाया, बाकी नहीं दिखाया। यही काम ये सरकार केंद्र की कर रही है और इसका जवाब देने के लिए इस प्रकार के साजिशपूर्ण कार्रवाई जो बार-बार ये सरकार करती है, इसका जवाब देने के लिए rahul Gandhi जी ने पिछले साल भारत जोड़ो यात्रा शुरू करी थी। केरला से लेकर कश्मीर तक गए थे, लोगों को जोड़ने के लिए, लोगों को सुनने समझने के लिए, उनको आश्वासित करने के लिए। राहुल जी, आपको याद होगा बांसवाड़ा जिले में आज से ठीक 5 साल पहले जुलाई के महीने में हमने एक आम सभा करी थी। प्रचंड बहुमत वाली bhajpa सरकार यहां पर थी। आप यहां पर आए, वागड़ की धरती में आप लोगों ने, हमने सबने मिलकर लोगों को संबोधित किया। उसका परिणाम था 2018 के चुनाव में यहां congress पार्टी की सरकार बनी थी। आज फिर आप यहां पर आए अगस्त के महीने में और ये लाखों की तादाद में जो हमारे नौजवान साथी यहां मौजूद हैं। साथियों, मेरे आदिवासी बहनों भाइयों, समय बदल रहा है, अपेक्षाएं बदल रही हैं, उम्मीदें बदल रही हैं। आज से 20 साल पहले जो आज हमारे नौजवान सपना देखते हैं, आज उसमें बदलाव आया है। और वो लोग, वो दल जिनकी पार्टी 35-40 साल पुरानी है, जिनको इतिहास संस्कार के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन छल कपट कर कर, मनमुटाव कर कर, द्वेष ईर्ष्या पैदा कर कर, लोगों को आपस में झगड़वा कर वोट लेने का काम करते हैं, उनके जाने का समय आ चुका। इस साल के अंत में चुनाव होंगे। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, चारों स्टेट्स में हमारी सरकार बनने जा रही है। मैं खास करके 36 कौम के लोगों से, नौजवान भाइयों से बोलना चाहता हूं, congress वो पार्टी है जिसने हमेशा हमारे दलित भाई हों, आदिवासी भाई हों, ओबीसी भाई हों, 36 कौम के लोगों को साधने का काम किया है। नीतियां बनाई हैं, योजनाएं बनाई हैं, बजट दिया है, धरातल पर काम करके दिखाया है।
आज आप लोगों की जिम्मेदारी है, जो देश में प्रचार करते हैं, भाई को भाई से लड़ाने का काम, डबल इंजन की सरकार हिमाचल प्रदेश में, ये डबल इंजन की सरकार हमने फेल करी है करना, अब समय आ गया इसका मेन इंजन फेल कर दो दिल्ली वाला 2024 के चुनाव में। लेकिन आज राहुल जी मैं आपका स्वागत करता हूं और जो ऊर्जा और जिस उत्साह से इस सब लोग यहां पर घंटों से बैठे हैं, इस बात का प्रतीक है कि आने वाला समय कांग्रेस पार्टी का है। आपका उद्बोधन सुनने के बाद इस सभी नौजवान भाई, छत्तीस कौम के लोग और विशेष रूप से हमारे आदिवासी भाई बहन जब घरों में जाएंगे, नए संकल्प के साथ जाएंगे, कुछ महीनों के बाद जब चुनाव होगा तो हमारी सरकार के जो काम है, पार्टी की जो रीति नीति रही है, हमारा मैनिफेस्टो रहा, उस पर हम लोगों ने काम किया और मुझे पूरा विश्वास है आज की इस ऐतिहासिक सभा के बाद कांग्रेस पार्टी का झंडा पूरे देश में गूंजेगा और राजस्थान में आप पुनः हमारी सरकार दोबारा बनाएंगे। एक बार पुनः राहुल जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम साहब।
देखा आपने इस तस्वीरों को। अब देखने के बाद ये सवाल पूछना तो लाजमी है कि राजस्थान में सरकार किसकी बनेगी? क्या modi sarkar का जादू चल पाएगा? क्या vasundhara raje bjp को जीत दिला पाएंगे? या फिर rahul Gandhi, cm ashok gahlot और sachin pilot, dotasra सबके सामने क्या modi sarkar पस्त हो जाएगी? ये तमाम अहम सवाल हैं जो अब सदन के बाद हम सबको राजस्थान के चुनाव में देखने को जरूर मिलेगा। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Next9news। नमस्कार।